नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, पिछले काफ़ी समय से इंडियन सिनेमा में पैन इंडिया फिल्मों का ट्रेंड आ चुका है। लगभग सभी मेकर्स और इवन एक्टर्स का ये ड्रीम हो चुका है कि वे किसी पैन इंडिया फिल्म का हिस्सा हों और उस फिल्म को अक्रॉस इंडिया में सक्सेस मिले। जब भी कभी हम पैन इंडिया फिल्मों की बात करते हैं तो हमारे सामने बाहुबली, के जी एफ, ट्रिपल आर और पुष्पा सरी की फिल्मों का ही नाम सामने आता है। और ऐसा माना जाता है कि पैन इंडिया फिल्मों का trend director S S Rajamouli sir लेकर आए, जो बहुत हद तक सही भी है। मगर अस्सी और नब्बे के दशक में एक निर्देशक ऐसा भी था जिसने अपनी फिल्मों को pan India, I mean Tamil के अलावा तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा और हिंदी में रिलीज़ किया। और इतना ही नहीं, इन्होंने लगभग सभी इंडस्ट्री में सफलता भी हासिल करके दिखाई। ये डायरेक्टर हैं Mani Ratnam सर। इनकी फिल्में roja और bombay को अक्रॉस इंडिया में पसंद किया गया, साथ ही साथ हर इंडस्ट्री में इन फिल्मों की अपनी कल्ट फॉलोइंग भी है। इसलिए आज हम अपने बिहाइंड द कैमरा सीरीज के एपिसोड नंबर बारह में बात करने वाले हैं दिग्गज director mani ratnam सर की। जानेंगे क्या रही इनकी जर्नी और क्यों इंडस्ट्री का हर बड़ा छोटा एक्टर इनके साथ काम करना चाहता है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। Mani Ratnam Mani Ratnam Tamil industry का वो नाम है जिसने इंडस्ट्री की रेंज और डेप्थ को रीडिफाइन करने का काम किया। दोस्तों, इनकी पहचान लोग एक कामयाब डायरेक्टर के तौर पर करते हैं, लेकिन इसके अलावा ये एक स्क्रीन राइटर और सक्सेसफुल फिल्म प्रोड्यूसर भी हैं। Mani Ratnam सर को अपनी फील्ड में एक लेजेंड माना जाता है जो अपनी क्रिएटिविटी के चलते हमेशा कुछ अलग, नया और कंटेंट ओरिएंटेड करते आए हैं। इन्हें स्टोरी टेलिंग का मास्टर और सेंटीमेंट का मैजिशियन कह के कोट किया जाता है। ये अपनी फिल्मों में जिस तरह से लोगों को कहानी से रूबरू करवाते हैं और सभी सेंटीमेंट को जितनी खूबसूरती से पोर्ट्रे करते हैं, वो वाकई दूसरे डायरेक्टर्स के लिए कप ऑफ टी नहीं है। दोस्तों, Mani Ratnam सर की फिल्मोग्राफी में आपको एक से बढ़कर एक फिल्में देखने को मिल जाएंगी, जिसमें से ज़्यादातर हमें यह देखने को मिलता है कि या तो उनकी फिल्मों में इंडियन माइथोलॉजी का टच होता है, या तो ये फिल्में रियल इवेंट पर बेस्ड होती हैं, और या तो इनकी फिल्मोग्राफी में हमें रोमांटिक कल्ट फिल्में देखने को मिलती हैं। हम ये कह सकते हैं कि भारतीय फिल्मों में इंडियन माइथोलॉजी का टच देने वाले ये पहले डायरेक्टर हैं। साथ ही साथ इनकी खासियत ये है कि ये अपनी फिल्मों को रियलिटी के करीब रखते हैं। इवन इनकी रोमांटिक फिल्मों में भी रियलिस्टिक टच देखने को मिलता है, जैसे कि मौन रागम हो, नाइनटीन एटी नाइन की गीतांजलि हो, नाइनटीन नाइंटी टू की roja, नाइनटीन नाइंटी फाइव की bombay, नाइनटीन नाइंटी एट की Dil Se हो और स्पेशल मेंशन सन दो हज़ार की फिल्म अलाई पायुथे हो, या फिर इनकी हालिया रिलीज ओ काडल कनमनी। ये इनकी बेस्ट रोमांटिक फिल्में हैं जो कभी भी अपना ओरिजिनल टेस्ट खो नहीं सकती। इसके अलावा इंडियन माइथोलॉजिकल टच की बात करें तो थलापति फिल्म में महाभारत और ravanan फिल्म में रामायण जैसे महाकाव्यों का रेफरेंस देखने को मिलता है। रियल इवेंट बेस्ड फिल्मों की बात करें तो इनकी फिल्म नायकन वरदराजन मुडालियर की लाइफ पर, इरुवर एम जी आर साहब की लाइफ पर और guru अंबानी साहब की लाइफ से इंस्पायर्ड होकर बनाई गई थी। इतना ही नहीं, इंडियन सिनेमा की जो सबसे महंगी हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म रिलीज होने वाली है PS-1, ये फिल्म भी चोल साम्राज्य पर बेस्ड है। ये अभी तक की सबसे बड़ी मल्टी स्टारर फिल्म मानी जा रही है, और इस फिल्म से खासा उम्मीदें भी जताई गई हैं। ये Mani Ratnam सर का ड्रीम प्रोजेक्ट है जिसे वे सन 90 से बनाने की कोशिश करते आए, मगर कभी भी ये फिल्म बन नहीं सकी। अब खुशी की बात यह है कि ये फिल्म जल्द ही रिलीज होने वाली है और इसी फिल्म की वजह से Mani Ratnam सर खासा चर्चा में भी हैं। दोस्तों, Mani Ratnam सर ने जो भी फिल्में बनाई वो ट्रू सिनेमा लवर्स के लिए बनाई। जिसे सिनेमा की अच्छी समझ है उसे Mani Ratnam सर की फिल्में हमेशा से पसंद और समझ आती रही हैं। इन्होंने कभी भी अपनी पूरी फिल्मोग्राफी में मास मसाला फिल्में नहीं बनाई। इवन तब के समय के biggest mass hero Rajinikanth sir को इन्होंने जरूर अपनी जैसी फिल्मों में काम करने पर मजबूर कर दिया। ये एक डायरेक्टर के लिए बहुत बड़ी बात है कि ये पिछले 40 सालों से फिल्म मेकिंग फील्ड में एक्टिव हैं और आज भी इतने बदलते हुए सिनेमा में रिलेट कर पाते हैं। कितने सारे पुराने डायरेक्टर अपने रूटीन डायरेक्शन की वजह से इंडस्ट्री से आउटडेटेड हो चुके हैं, लेकिन Mani Ratnam सर आज भी अपनी पकड़ वैसे ही बनाए हुए हैं। शायद ये कहना ज़्यादा सही होगा कि Mani Ratnam सर वो डायरेक्टर हैं जो अपने समय से आगे की फिल्में बनाते आए, इसीलिए इन्होंने बदलते हुए समय को मात दे दिया और आज भी अपनी वो हनक बनाए हुए हैं कि इंडस्ट्री के बड़े-बड़े एक्टर इनके साथ काम करने को तरसते हैं। दोस्तों, ये जो एक्टर एक्ट्रेस इनके साथ काम करने के लिए तरसते हैं, इसके पीछे भी कई रीजंस हैं। इसमें सबसे बड़ा पॉइंट है Mani Ratnam सर का फिल्म मेकिंग के प्रति passion. Mani Ratnam sir film making सिर्फ पैसा कमाने के उद्देश्य से नहीं बनाते, उन्हें जब अंदर से आता है कि इस कहानी पर फिल्म बनानी चाहिए तभी वे फिल्म बनाते हैं। इनका फिल्म मेकिंग का स्टाइल भी बहुत अच्छा है। ये एक एक शॉट पर जिस लेवल का डेडिकेशन दिखाते हैं कि हर कोई इनके साथ काम करने का एक्सपीरियंस लेना चाहता है। दोस्तों, Mani Ratnam सर कभी भी फिल्म स्कूल नहीं गए, इन्होंने कभी भी किसी को असिस्ट नहीं किया, फिर भी Mani Ratnam सर को आज इंडिया का one of the finest director कहा जाता है। एक अच्छे डायरेक्टर और स्टोरी टेलर के अलावा भी लगभग सभी टेक्निकल डिपार्टमेंट में Mani Ratnam सर को एक्सेलेंस हासिल है। ये हर छोटे बड़े एक्टर के कैरेक्टर डेवलपमेंट पर बारीकी से ध्यान देते हैं। अगर दो कैरेक्टर्स के बीच में रिलेशनशिप दिखाया जाना हो तो ये चीज़ Mani Ratnam सर की फिल्मों से बड़ी ही आसानी से सीखा जा सकता है। माँ बेटे, भाई बहन, फ्रेंड्स और लवर के बीच की बॉन्डिंग को ये सबसे पहले बहुत अच्छे से डेवलप करते हैं, तब जाकर उनके बीच यदि कोई डिस्प्यूट होता है तभी तो ऑडियंस के सेंटीमेंट ट्रिगर होते हैं। ये डायलॉग के माध्यम से नहीं बल्कि विजुअल से लोगों को अपनी कहानी बताने में ज़्यादा बिलीव रखते हैं। आपको एक सीन याद होगा, bombay फिल्म में अरविंद स्वामी जब गांव छोड़कर जाते हैं तो वहां वे अपनी हीरोइन मनीषा कोइराला के लिए लेटर में एक ट्रेन का टिकट भी छोड़ जाते हैं। मनीषा भी बिना कुछ बोले उस टिकट को बड़ी ही जल्दी छुपा लेती है। यहाँ से ये डिस्क्लोज होता है कि अपना हीरो चाहता है कि उसकी हीरोइन मुंबई आए और ऑडियंस को भी ये पता चल जाता है कि हीरोइन अपना घर छोड़कर भागने वाली है। ये है Mani Ratnam सर का 90 के दशक में डायरेक्शन, इसे ही कहते हैं Mani Ratnam टच। इन्हें कलर सेचुरेशन में भी महारत हासिल है। ये कलर्स के माध्यम से अपने कैरेक्टर्स का मिजाज बता देते हैं, जैसे कि रेड से रिबेलियन मोड और सेचुरेटेड रेड से एग्रेशन। और ब्रिलियंसी देखनी है तो guru की इस फोटो में जब अभिषेक बच्चन यंग थे तो देखिए उन्होंने स्क्रीन पर ऐसे रंगों का यूज किया है जिससे ये साफ होता है कि वे कितने शांत हैं। वहीं जब वे guru भाई बनते हैं तो कलर सेचुरेशन को एकदम से बदल दिया जाता है। ये Mani Ratnam सर की टेक्निकल डिपार्टमेंट में एक्सपर्टीज को दर्शाता है। इसके अलावा इनकी फिल्मों के जरा कैमरा फ्रेम देखिए, ये अपनी फिल्मों के कैमरा फ्रेम्स में आर्टिस्टिक टच देते हैं।
मानो हर सीन कुछ ना कुछ कह रहा हो। ये ऐसे फ्रेम का यूज करते हैं कि उसमें भारत का प्राकृतिक सौंदर्य देखने को मिलता है। और अच्छी बात यह है कि ये कभी भी अपनी फिल्म को फॉरेन में शूट करने पर जोर नहीं देते। इतना ही नहीं, इनकी फिल्मों के टाइटल में एक अलग ही पोएट्री छुपी होती है, जैसे कि इनकी फिल्म पागल नीलावू, इसका मतलब होता है शाम का चांद। मौन रागम यानी कि साइलेंट सिम्फोनी, अग्नि नक्षत्रम यानी कि झुलसने वाला तारा, अलाई पायुथे यानी कि बहती धारा। इसके अलावा ओ काडल कनमनी यानी कि ओ लव मेरी आंखों का तारा। ये अपने फिल्मों के टाइटल पर बहुत बारीकी से ध्यान देते हैं। इसके अलावा Mani Ratnam सर की फिल्मों की जो हीरोइन होती हैं उनकी भी अपनी एक आइडेंटिटी है, उनका अपना एक स्ट्रॉन्ग प्लॉट होता है और वे फिल्मों में ग्लैमर के लिए बिल्कुल भी नहीं होती। दोस्तों, इनकी पुरानी फिल्मों में इलिया राजा सर और नब्बे के दशक के बाद की फिल्मों में हमें ए आर रहमान साहब का म्यूजिक देखने को मिलता है। इनकी फिल्मों के गाने और लिरिक्स की हमेशा से ही कल्ट फॉलोइंग बनती है। roja, bombay, guru, Dil Se और ravanan जैसी फिल्मों के गाने से हम हिंदी ऑडियंस इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। यही सब पॉइंट्स मिलकर Mani Ratnam सर को एक लेजेंड का तगमा देते हैं। बहरहाल Mani Ratnam सर का पूरा नाम है गोपाला रत्ना सुब्रमण्यम। इनका जन्म 2 जून साल 1956 को मदुरई मद्रास स्टेट में हुआ, जो कि अब तमिलनाडु के अंतर्गत आता है। दोस्तों, इनकी फैमिली का फिल्म प्रोडक्शन में काफी लंबे समय से एसोसिएशन रहा। इनके पिता एस गोपाला रत्नम एक नामी डिस्ट्रीब्यूटर रहे जो वीनस पिक्चर्स के लिए काम करते थे। इनके अंकल वीनस कृष्णामूर्ति एक फिल्म प्रोड्यूसर रहे। इनके भाई जी श्रीनिवासन भी आगे चलकर एक फिल्म प्रोड्यूसर बन गए। लगे हाथ बात करें इनकी वाइफ की तो इनकी वाइफ का नाम है सुहासिनी। इनको आपने साउथ की कई सारी फिल्मों में देखा होगा। इस शादी से इनको एक बेटा है जिसका नाम है नंदन। बहरहाल ये भी मैं आपको बता दूं कि सुहासिनी जो है वे कमल हसन साहब के बड़े भाई चारू हसन की बेटी हैं। इस लिहाज से ये कमल हसन सर के सन इन लॉ भी हुए। खैर, लौटते हैं इनके बचपन पर। दोस्तों, इनका जन्म एक फिल्मी परिवार में जरूर हुआ, मगर फिल्म मेकिंग में इनका कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। ये मद्रास में पले बढ़े। इनके सिबलिंग और कजन को मिलाकर इनका लंबा चौड़ा ग्रुप था। इनके घर पर फिल्में देखना अलाउड नहीं था। हालांकि स्कूल के दौरान जब ये बेसेंट थियोसॉफिकल स्कूल में थे तो यहाँ से इन्हें फिल्में देखने का इंटरेस्ट बढ़ गया। ये उस समय शिवाजी गणेशन और नागेश के बहुत बड़े फैन बन चुके थे। जब इन्हें डायरेक्टर के बालाचंद्र साहब के बारे में पता चला तब ये उनके और भी बड़े वाले फैन बन गए। आगे चलकर इन्होंने रामकृष्ण विवेकानंदन कॉलेज से कॉमर्स फील्ड लेकर अपना ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया। देन इन्होंने Jamnalal Bajaj institute of management studies से फाइनेंस को लेकर अपना एमबीए भी कंप्लीट कर लिया। पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट होते ही ये मद्रास की एक फर्म में मैनेजमेंट कंसल्टेंट के तौर पर काम करने लगे। ये काफी लंबे समय तक यहाँ पर काम करते रहे, लेकिन एक टाइम के बाद वे इस जॉब से बोर हो चुके थे। उस दौरान डायरेक्टर बी आर पंतुलु का बेटा रविशंकर अपना फिल्म मेकिंग में डेब्यू करने वाला था। Mani Ratnam रविशंकर के बहुत अच्छे दोस्त थे, इसलिए फिल्म मेकिंग प्रोसेस में वे उनकी हेल्प करने लगे। वैसे तो Mani Ratnam इस फिल्म में सिर्फ उनकी हेल्प करने के लिए आए थे, लेकिन उन्हें ये काम इतना अच्छा लगा कि उन्होंने अपनी जॉब को छोड़कर वे फिल्म के क्रू मेंबर बन गए। हालांकि आगे चलकर वेरियस रीजन के चलते ये फिल्म बन तो नहीं पाई, लेकिन Mani Ratnam सर को इतना तो समझ आ चुका था कि उन्हें बनना तो फिल्म मेकर है। देन साल उन्नीस सौ तिरासी में Mani Ratnam सर ने पल्लवी अनुपल्लवी फिल्म से अपना बतौर निर्देशक डेब्यू किया। इसके बाद इन्होंने मौन रागम, नायकन, अग्नि नक्षत्रम, गीतांजलि, अंजलि, Thalapathy, Roja, Bombay, Alai Payuthey, Guru और ravanan जैसी कल्ट फिल्में बनाई। दोस्तों, Mani Ratnam सर से जुड़ी इतनी इंटरेस्टिंग बातें हैं जिसे हम एक वीडियो में बिल्कुल भी कवर नहीं कर सकते, इसलिए हम इस वीडियो का पार्ट टू भी लाने वाले हैं जिसमें हम Mani Ratnam सर की फिल्मोग्राफी पर डिटेल में चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो का पार्ट टू छब्बीस तारीख को आएगा। उस वीडियो में हम Mani Ratnam सर की फिल्मोग्राफी पर डिटेल में चर्चा तो करेंगे ही, इसके अलावा Mani Ratnam सर से जुड़ी कॉन्ट्रोवर्सीज को भी कवर करेंगे। इनकी हर फिल्म में ए आर रहमान साहब का म्यूजिक क्यों होता है, इनका इलियाराजा से क्या डिस्प्यूट हुआ और सन उन्नीस सौ छियानवे के आसपास इनके घर में बम क्यों फेंका गया था, इन सब बातों की जानकारी आपको पार्ट टू में मिलने वाली है। दोस्तों, पार्ट टू बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। तो दोस्तों, ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ Mani Ratnam सर के बाद आप किसके बारे में वीडियो देखना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।